है मित्रों पिछले एक पक्षवाडे में दूसरी बार हम सब मिल रहे हैं और अच्छा लगता है कि आप सब लोक्तंद के चौथा इस्तदम और प्रहरी हो जहां हमारी के वहीं आपकी भूमी का भी महत्यपूर्ण होती है और और इसी मुतलिक क्योंकि रांची लोक सबाइब बहुत बढ़ा छेत्र है आप समझो कि बंगाल बॉर्डर से कपाली से लेकर इचागड कपाली से लेकर चत्रा बॉडर तक खेलारी तक और रोजाना सुबे जैसे साथ बज़े सुबह से दस बे तक घर पे हम लोगों से मिलते हैं फिर उसके बाद जो छेत्रम निकले तो राद देर राद तक आमूमन देर से 200 किलिमेटर रोज घुमते हैं कोशिश रहती है कि लोगों पीज जाएं क्योंकि यह आफिस तो है ऐसा साथ आफिस है मेरा अभी चार द समस्याओं को निवारान समधान और समधान लोकल इस्तर पर हर कोई गांवाला राची नहीं आ सकता आते हैं लेकिन आप चौका में बैठा इंचा गड़ें बैठा है तो वहीं चला जाएगा वहां से उसको प्रिद्धा पे से हैं विद्वा पे से हैं कोई कधान मंत्री आप देखो मेरा समधान के वह सुबह नौ बजे खुलता दस साड़े देरा तक हमेशा कभी खाली नहीं पाईएगा हमेशा भरा रहता है तो जनता से जुड़ा हो जनता के साथ लगा रहना तो इमेरे का से पहली बार रांची के इतिहाद में पहली बार ऐसा हुआ हुआ जनता से प्रती जिम्मेदारी जनता प्रती दाई तो हमारा क्या है यह बखुवी हम समझते हैं और उसी मुतलिक काम भी करते हैं कि चलो भाई आदमी करें इसलिए आज इस प्रेश्वारता में हमारे अनुसुचित जातिय मोर्चा के रास्टिय मंत्री जितुचरन नाम जी जी भी हैं हमारे पार्सद उम्प्रकास जी भी हैं वाट बत्ती से ना वाट 27 के तो एक विशे समसमाई विशें हम बोच सकते हैं मानिय उच्चित न्याले के द्वारा लगातार राज सरकार की कारपणाली पर प्रस्ष्चिल लगा रहा है हरë मुद्दे पर यहाँ तक कि सरोशन नाले भी और इतने वडिक पांस होने के बाद भी मानिय उच्चित न्याले के वडिक पांस होने के बाद भी सरकार अनदेखी कर रहे है सोई हुई है उच्छी न्याले बोल रहा है उच्छी न्याले के भी आदेश को आप मैंने कोई गंबीरता से नहीं और इतने वर्डिक्ट पास होने के बाद भी सरकार को जगना चाहिए खाली चुनावी मोड में नहीं जाना चाहिए हाँ चुनावी जब चुनावी मोड में जाओ आप यात्रा करो आप पिकनिक करो आप राइपूल जाओ सब ठीक है लेकिन जनता की प्रती दाइक वह जनता की प्रती हमारी क्या जिमेदारी है आपने आपको जनता ने समर्टन दिया जनादेशी दिया कि जनता की समस्या को निवारण अब पिछले चार महिने से बिजली की समस्या पे हम सब आंदोलित रहे बार बार जगाने का प्रयास किया लेकिन आप देखो कि बुकुमंती जी तीन महिने बाद जगे तीन महिने बाद उन्होंने मिटिंग बुलाई कि नहां साब आप लाइट नहीं करनी चाहिए यह तो तीन दिन क्या तीन घंटे कंदर होना चाहिए था जब जनता परेशान हो गई गाहं गाहों से आवाज उठेने लगी कि बिजली दो नहीं तो गर्दी छोड़ दो तब मुक्रिमंदर जी की निंद कुली तब ब विजली की नियमित होना चाहिए तो यह गंभीर है विशे गंभीर है माने आप जनता की प्रती कितने जिम्मेदार हो कितनी जवाब दे हो इसी से पता चलता है एक मामला है कि पिछले कुछ महीने पहले में रोड में एक दंगा कराने का प्रयास किया गया सून योजित एक स में और लेकिन शवर की क्रिपा थी कि राची शहर जलने से बच किया लगातार उस हमिमें दिली में था मैं लगाता है फोन पे नहीं सांतरो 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 कोई नहीं कुछ नहीं सब ठीक हो जाएगा पुलिस तंतर है सब सारे पुलिस अधिकारियों उसमेरी बात होती रही आप देखो इतनी बड़ी कारवाई हुई दस-पंद्रह हजार लोग निकल गए आग में जोगने का काम किया लेकर उसके भाद कारवाई बंद फाइल बंद कर दी गई तो यह प्रसले नहीं दे रहे हैं आप ऐसे असमाजिक तत्तों को आप उनके खिलाप कोई कारवाई नहीं लगातार पिछले को प्रेंस कॉन्फरें कर दिया कि आपने में रोड में जो दंगा कराने का प्रयास किया गया उसकी फाइल बंद कर दी क्योंने सीबी आई को सब दिया जाए यह उच्छी नहीं लेका हम तो सुरू से नेक्स जैसे हमने यह मांग की थी कि सीबी आई जाच होनी चाहिए एक बहुत बड़ा सड़यन था राची को आप में जोकने का संप्रदाइक दंगा कराने का ऐसे लोग मनसूबे में सफल नहीं हो इसलिए सीबी आई जाच होनी चाहिए अब मानी उच्छी नहाले को गंभीरता से कितनी बड़ी बात है कि मानी उच्छी नहाले बोल रहा है तो इस पे तो निश्छी क्लूप से सरकार को गंभीर होना चाहिए ऐसे त्रतवा हम किसी झाति धर्म कुछ त ली आते हम सब राची वासी है संप्रदैक्स सद्वाव रहना चाहिए लेकिन कोई महौल बिगाड़ने का काम करें समार्जी समरस्था को बिगाड़ने का काम करें तो बरड़ास के बाहर एसे लोग किसी जाती, किसी धर्म, किसी कोई हो, किसी बड़े पद पे हो, नहीं, सजा मिलनी चाहिए, और इसलिए मानियूच चिन्याले के वडिक के बाद अभी तो उन्हें कहा है, कि क्यों ने सौप दी जाए, तो सरकार को जगना चाहिए, सरकार को पूरी तरह करवाई करनी चाहिए, ऐसे तत्तों को जिला बदर करना चाहिए, ताकि आगे कोई हिम्मत नहीं जुटा पाए, अब मानियूच चिन्याले को और टिपणी आई, वो टिपणी आई, मेरे कासे देश में ऐसी टिपणी यह बहुत कम होती है, कि मंतरी और कुछ लोग टेंडर मैनेज कर रहे है, कौल भी चल रहा है, हम उसकी सत्यता उस पर हम नहीं जाएंगे, कि मानिय उच्च न्याले के द्वारा ये टिपणी की भी मंतरी टेंडर मैनेज कर रहे हैं, ये गंबीर गटना है, ये लोगतंत खत्रे में है, मंतरी टेंडर मैनेज करें, और उच्छ नियाले पिपनी करें उसके बाद भी आप को क्यों यात्रा निकालने कौं सी ज़न्य हीत यात्रा भई आम जनता त्रहिमां कर रही है कौन टेंडर मैनेज करता है क्या इतना लोकतंत्र लोकतंत्र जो है लोकलाज से चलता है अगर लोकतंत्र में लोकलाज को धत्ता बता दो तो लोकतंत्र का क्या महत हो भई और मानी उच्छी न्याले कि ठिपड़ी के बाद मानी मुख्यमंत्री जी को निश्ची तुरूप से इस पर ठिपड़ी करनी चाहिए क्या है और एक और गंभीर घटना मेरे कासे देश में पहली बार किसी मुख्यमंत्री ने कहा कि जो गाए जानवर की तसकरी होती है उसको तुस्टी करन नीती के तर रोग दिया गया नहीं साब वो नहीं होगा अरे क्यों नहीं होगा तसकरी कर गवो को बंगलादेश भेज रहे गवो माता है और उनका यह बयान कि पुलिस करवाई नहीं करेगी तो कौन करवाई करेगा ऐसे हम खुला छोड़ने हैं कि हमारी मा को आप ले जाके बेच दो हमारी मा को जाके काट दो यह क्या है भई गाय हमारी मा है भारत माता हमारी मा है यह धरती मा है ये टिपणी मानि मुख्यमंत्री जी की और से आई कि पुलिस नहीं करवाई हूँ तो मनोवल बढ़ाना ऐसे तक तोको कलो हमारे पूरी छूट है तसकरी करो जार खंड की सीमा से पारो कोई रोखने वाला नहीं है हम चुप बेटने वाले नहीं है और इस पर हम लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर में लोकसवाई में हम आउज इसकी बात रखेंगे क्या तमश्या भई क्या आप पसु तसकरों को बढ़ावा देने चाहते हो पसु तसकरों ने हमारी बेटी का टुप दाने का आगे वहाँ जान ले लिया मिल पाया ऐसे कितने हत्याय होती हैं तो ऐसे तत्कों को मान बुख्रिमंत्री जी बड़ावा नहीं दें मेरा यह नम्रण निवेदिन है माने बुख्रिमंत्री जी की थी हमने फोन करके प्रबारी ट्राफिक सबसे नेरो सड़क हर्मान मंदर के बाद होती है वहां क्यों नहीं क्या तुष्टी करण नहींती है कौन बंद आप हम किसी के खिलाफ नहीं है लेकिन भेदवाव नहीं होना चाहिए आपको कहना चाहिए कि भाई कमिशनर चौक से सरजना चौक तक कोई ठेला नहीं लगे हम उसके अलग विवस्था कर रहे हम अटल मार्केट दे रहे हैं अटल मार्केट बनाएंगे लेकिन एक सिर्फ हम सरजना चौक से लेकर यहां तक करें पूरा करो डेली मार्केट के सामने एक बहुत चोड़ी सड़क है जो चर्चोड को जोड़ती है वो तेरह 14 किलो मीटर की है पूरे तरक अब जाए खाली करो हम उनके रोजगार पर हम नहीं अटेक करें उनका रोजगार नहीं रोचगार को छगार हैं कि इसंसे हां उनको बड़ासा मार्केट में प्ल करेंता है जो सामने उनको जगह दो मास्टर प्लंग इस वर होना चाहिए और तुरंत उसको जाम से मुक्ति मिले दूसरा प्रधान मंत्री नरेंद्मो जी का लाइट हाउस जो प्रजेक्ट है वो उसको बादित हो रहा है गलत निया कि से इतना बड़ा बद्धम अनको लाइट प्रजच को इको तो सब्सक्यां कर यह ऊज्यागे आवास में जाता है जो लाइट हास प्रजेक्ट काल वालू कि इलत हो गई पहले उधर दो साल करोना में निकल गया, एफेक्ट हुआ फिर बालू की चलते तरह हिमाम हो गया, सबसे खम जो जारकंड है, तो हम क्या माने, राज सरकार की जो नियत यह उस्सा ही नहीं है, किसा भी तो मोदी जी का प्रोजेक्ट है, जिस तरह प्रधान मंतरी जी करोना काल से आज तक जो गरीब कल्यान योजला के तहट अन्न बाठ रहे है, पांच केजी पर केजी, उसमें भी पिछली मर्दों बता है था हमने, कैसे उसको चार मेने तो रोका गया, तो गलत है, लाइट होस प्रोजेक्ट में कोई बादा नही आए, मेरा आग्रा मानि मुख्वंत जी से है, कि ये मध्यमरी परिवार के लिए है, इसमें कोई बाधा उत्पन नहीं हो, ये जिम्मेदार ही आपकी, क्योंकि करोनास के बाद और बालू के बाद, ये बड़ा नुक्सान हुआ है, इस पे भी मेरा बड़ी मानिसिलिया मैं क्रिपणी करना चाह रहा हूं, कि ऐसे जो बेघर लोग हैं, ऐसे लोग घर मिला है, एक सपना होता है, उसको मानि मुख्यमंत्री जी, उसमें कोई बाधा उत्पन नहीं करे, मेरा अग्रह है, किस पे आप जरूर ध्यान दे, इन कुछ विश्यों पर हम को चर्चा करनी थी, यह गंभी चर्चा है, दमराजरीती से अलग हटके चर्चा है, और आपके माध्यम से मैं बात सरकार तक पहुचाना चाहता था, और यह माध्यम आप थे, इसलिए मैं आप सब को मंत्रित किया, और यह हमने जैसा बताई है, 216 किलोमेटर की जो सड़क है, वो रांशी लोग सभा के पांचों विधान सभा में, यह 216 किलोमेटर सड़क है, लगबग 216 किलोमेटर में समझे है, 240 करोर के अगल यह सड़क आई है, बहुत बड़ा तोफा, प्रधान मंती नरेंद्र मोदी जी के आशिरवाद से, और रामीर विकास के आशिरवाद से, यह तोफा मिला है को, और माने 216 किलोमेटर सड़क बहुत बड़ी चीज़ होती है, और जैसे इचागर को 50 किलोमेटर मिला, तो ऐसे ही सब विधान सभाव के नाम है, क्योंकि राची शहर तो सहरी इलाके में आ जाता है, तो यह ग्रामीर इलाकों में है, तो जहां जहां कितने किलोमेटर, 10 किलोमेटर ऐसी सड़क है, यह बहुत बड़ा राची लोकसभा के ग्रामीर इलाकों के लिए प्रधान मंति नरेन मोदी जी के ओर से बहुत बड़ा तोफा है, और एक सुधरी करण का भी एक तोफा मिला है प्रधान मंति नरेन मोदी जी के ओर से, जारकर सरकार ने खराब सड़कों के सुद्री करण के लिए 300 करोड मांगा था, 300 करोड मिला है, और ऐसे 54 सड़क, राची लोकसवा के ऐसी 54 सड़क पास हुई है, जहां मजबूती करण, सुद्री करण हैं, उसको सड़क तयार हो, ये दो तोफे, ग्रामीन, विकास, भारस सरकार की ओर से, पधान मंति नरेद मोदी जी के ओर से मिला है, मैं आपके माध्यम से, पधान मंत्री जी को हम क्या भिनंदन करेंगे, हम तो छोटे से कारे करता है, लेकिन ये बहुत बड़ा तोफा, राची लोकसभा के, जनता की ओर से, पधान मंति नरेद मोदी जी को, और ग्रामीन, विकास, मंत्री गिरिराद जी को विशेश धन्यवाद, और इस तोफे के लिए अब गिरिराद जी आज आ भी रहे हैं, राम्ची आ रहे हैं, तो हम मिलकर अब धन्यवाद देंगे, आज इसी मुद्वे पर आप सब से चर्चा करनी थी, और इस चर्चा, यही हमारे पॉइंट्स थे, और क अथरकार आप दिन रात घूमते हो, हम भी दिन रात घूमते हैं, कोई ऐसा प्रस्ण हो, एक कोई सब प्रस्ण आपके दिमाग में हो, को सुझा हो, कि लोकसवा में हम आवाज उठा सकें छेतरे की, तो आप बताएंगे, तो कर रहे हैं, ने चुप नहीं है, तो इस बंदी से, मंत्री से, कर रहे हैं, तभी आज स्थिर है, कर रहे हैं, कर रहे हैं, अब हमारे, हमको, हमको जो करना है, वो हम कर रहे हैं, लगतार आप, आप सब को भी से भी हमेशा रूबरू होते रहे, कोई अच्छा समचार होगा, तो हम पताएंगे, ज़रू, तकि हम चुप नही बहुत अच्छा सुजा हुए बहुत बढ़िया बहुत बच्छा प्रशन है ठीक है ऐसा कोई सुजा हुए लोगों यह यह कि लाडियों को नौकूरी कैसे मिली लोग्सभाव रोजगा से जोड़ता हैं विल्कुल नहीं वाद के बात करें तो जो ओधिक्यां ने बिल्कुर बिल्कुर यह अच्छा यह अच्छा सुजाओं विजू रहें लेकिन विने तो कहीं उनको प्रजार नहीं मिल पार पर अच्छा यह अच्छा तो क्या उनके लिए को प्रियास होगा राजस्थान और हर्याना के माप दारज देना चाहेंगे अगर आपके आपके अठपा लगा कि आपने जहारखंट को या फिर अपने इस्टेट को रिप्रिजेंट किया तो आपके नौकरी पक्ति है विहार म तो की बथा कि परोटि हैंगे जो समय निरधारी को होता है कि इतने मिनट बोलें है पांच गाहिं छेट राउन चलता है हर पार्टी को समान रूप से कितने लोग बोलते हैं ने असलाव की समय में कमी करण जो इतना समय मिलता है निर्धारित रहता है यह बिल्कुल बिल्कुल आपका प्रस्वन है कि रोजगार से जोड़ा जाए हमने इंगित किया था कि हमें कॉन रेलवे सेल यह मदद करते हैं लेकिन और कैसे रोजगार से हम जोड़ें ताकि ऐसे बच्चे हमारे जितने भी हमने कहा कि ऐसे बच्चे हैं कि जिनको ड्रेस नहीं खरी सकते जूता नहीं खरी सकते तो ऐसे लोग ऐसे बच्चे को आगे बढ़ें इसी लिए सब्सक्राइब करें जहां डेटाबेस तयार हो गया खिलाडियों का पूरे देश भर का तो आप वह सब कुस्तामने आज सब्सक्राइब के लाड़ी जो राजिस्तर पर राश्चिस्तर पर हैं उनका डेटा बेस तयार उसा पूरा सब कुछ आ जाएगा